नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका R&R Pathshala में। आज मैं फिर आपके लिए लाया हूँ सामान्य हिंदी के महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन, एक आदर्श प्रश्न पत्र। बस आप पेन कॉपी लेके साथ बैठिए और मेरे आंसर बताने से पहले अपना आंसर टिक करिए और वीडियो के अंत में मुझे ज़रूर बताइए कि आपके कितने प्रश्न सही हुए हैं। चलिए प्रारंभ करते हैं। जो मित्र नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें व बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि मेरे आगामी वीडियोज़ आपको डायरेक्ट मिलते रहे। चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न देखिए, हिंदी किस भाषा का शब्द है? हिंदी किस भाषा का शब्द है? ऑप्शन है फारसी या उर्दू। मुझे उम्मीद है आपने आंसर टिक कर लिया होगा। तो इसका सही आंसर है फारसी। हिंदी जो है फारसी भाषा का शब्द है। दूसरा प्रश्न देखिए, जहां बिना कारण के कार्य का होना होता है वहां कौन सा अलंकार होता है? जहां बिना कारण के कार्य का होना बताया जाता है, ऑप्शन है विशेषोक्ति या विभावना। तो इसका सही उत्तर है विभावना। चलिए अगला प्रश्न देखिए, जनार्दन पर्याय है। जनार्दन पर्याय है ब्रह्म का या विष्णु का? तो इसका सही उत्तर होगा विष्णु का। अगला प्रश्न देखिए, वर्तनी, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध है, अनुग्रहीत या अनुगृहीत? ऑप्शन देखिए, अनुग्रहीत पहला, दूसरा है अनुगृहीत। मुझे उम्मीद है आपने आंसर टिक कर लिया होगा। तो इसका सही उत्तर है दूसरा वाला, अनुगृहीत, अनुगृहीत। अगला प्रश्न देखिए, पांचवा प्रश्न, तद्भव है, इनमें से तद्भव है। ऑप्शन है पहला निडर, दूसरा है सुर। तो मुझे उम्मीद है आपने इसका आंसर टिक कर लिया होगा। सही आंसर है निडर, पहले वाला तद्भव शब्द है निडर। छठा प्रश्न देखिए, अमर का विलोम पद है। अमर का विलोम पद है मरण या मृत, मर्त्य, मरण या मर्त्य। तो इसका सही उत्तर होगा दूसरा वाला, मर्त्य। अगला प्रश्न देखिए, सातवां प्रश्न, अघोष वर्ण है। अघोष वर्ण है, ऑप्शन है जय या स। तो इसका सही उत्तर होगा दूसरा स। श, श और स, ये तीनों जो हैं अघोष वर्ण में आते हैं, अघोष वर्ण में। आठवां प्रश्न देखिए, अधिकारी शब्द होता है। अधिकारी शब्द होता है संज्ञा या अव्यय, अव्यय, संज्ञा या अव्यय। तो इसका सही उत्तर है अव्यय। अधिकारी शब्द जो है वो अव्यय में आता है। नौवां प्रश्न देखिए, चरण कमल बंदौ रघुराई।
इसमें कौन सा अलंकार है? चरण कमल बंदौ रघुराई, इसमें कौन सा अलंकार है? ऑप्शन है श्लेष या रूपक। तो इसका सही उत्तर होगा रूपक। चरण कमल रूपी चरण, कमल रूपी चरण, तो इसमें रूपक अलंकार हुआ। लास्ट प्रश्न देखिए दसवां, उपसर्ग युक्त शब्द नहीं है। उपसर्ग युक्त शब्द नहीं है, अवान या उपमा। तो मुझे उम्मीद है आपने आंसर टिक कर लिया होगा। तो इसका सही उत्तर है उपमा। उपमा जो है उपसर्ग युक्त शब्द नहीं है। तो आज के लिए इतना ही मित्रों। मैं इस प्रकार के वीडियोस प्रतिदिन लेकर आता हूं। आपको अगर वीडियो पसंद आता तो लाइक ज़रूर करिए, जिससे कि मेरा उत्साह बना रहे और मैं इस प्रकार के वीडियोस लाता रहूं। धन्यवाद।